दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम एक ऐसे इंडियन कंपनी के बारे में जानेंगे जिसका नाम आप में से 99% लोगों ने जरूर सुना होगा और इस कंपनी का फेमस प्रोडक्ट अपने घरों में जरूर इस्तेमाल भी किया होगा। वीडियो का टाइटल और थंबनेल देखकर आप सभी लोगों को पता चल ही गया होगा कि आज की इस वीडियो में हम ajanta India limited कंपनी के बारे में जानेंगे कि ये कंपनी कब स्टार्ट हुई और कैसे स्टार्ट हुई और ये कैसे ग्रो हुई और ये कौन से सेगमेंट में अपना कारोबार करती है। तो दोस्तों, वीडियो में आगे जाने से पहले आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि आपको ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस इन फ्यूचर भी मिलते रहें। HELLO DOSTO, MERA NAAM KHALED HAI AUR VOICEOVERKIDUNIYA में आपका स्वागत है। AJANTA India limited ये एक आईएसओ सर्टिफाइड कंपनी है दोस्तों, जो कि beautiful art pieces of wall clocks बनाती है देश भर में। इतना ही नहीं दोस्तों, at present Ajanta India limited एक बहुत ज्यादा डाइवर्सिफाइड कंपनी मानी जाती है जिसका कारोबार textile, transport, construction equipment, LED lighting, ceiling fan और एग्जॉस्ट फैन बनाने के कारोबार में ये लगी हुई है। आप सभी लोगों की जानकारी के लिए बता दूं दोस्तों कि Odhavji Raghavji Patel इस कंपनी के फाउंडर है और इन्हें father of the wall clocks भी माना जाता है। ये एक फेमस इंडियन बिजनेस टाइकून है जो कि इस ग्रुप ऑफ कंपनीज को स्टार्ट किया था और 45 से भी ज्यादा कंट्रीज में एट प्रेजेंट इनके प्रोडक्ट्स बेचे जाते हैं। चलिए दोस्तों, वीडियो को आगे ले जाते हैं और ajanta India limited ग्रुप के टाइमलाइन पर नजर डालते हैं। 1971 में पहली बार Odhavji Patel मैन्युफैक्चरिंग और वॉल क्लॉक्स को स्टार्ट किया था दोस्तों, और शुरुआत में इनके इस कारोबार में तीन पार्टनर्स थे जो कि मिलकर ये कारोबार को लगाया था और इन तीनों पार्टनर्स में से किसी को भी वॉल क्लॉक्स मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री का कोई भी एक्सपीरियंस नहीं था और इसी वजह से इन लोगों को अपने शुरुआती दौर में कई सारे फेलियर्स का सामना करना पड़ा दोस्तों। और जैसे जैसे बिजनेस में लॉसेस होते गए और एक एक करके तीनों पार्टनर्स Odhavji Patel का साथ छोड़ते गए। जापान उस समय वर्ल्ड मार्केट लीडर था दोस्तों वॉल क्लॉक्स बनाने के लिए। इसी वजह से Odhavji Patel जापान गए और वहां के क्लॉक सेगमेंट के सारे कंपनीज को डिटेल से एनालाइज किया और फिर वापस इंडिया आकर कुछ समय बाद एक नया प्रोडक्ट इंडियन मार्केट के लिए वो लॉन्च किया था जिसका नाम AJANTA quartz रखा गया था, जिसे आप और हम अच्छी तरह से जानते हैं दोस्तों। देखते ही देखते AJANTA quartz का कारोबार बढ़ने लगा और ये Odhavji Patel के लिए फर्स्ट सक्सेसफुल स्टेप बन गया था। 1989 में पहली बार मैन्युफैक्चरिंग ऑफ रिस्ट वॉचेस को भी स्टार्ट किया था under the name of ajanta quartz. Odhavji Patel अपने बिजनेस को अदर सेगमेंट्स में भी एक्सपैंड करना चाहते थे और इसी वजह से 1996 में इन्होंने कैलकुलेटर और टेलीफोन इंडस्ट्री में भी ऑरपैट के नाम से एंट्री कर दी थी। कुछ समय बाद Odhavji Patel ने ajanta India limited और orpat group दोनों को मर्ज कर दिया था। आप सभी लोगों की जानकारी के लिए बता दूं दोस्तों, 2002 में ही ये ग्रुप इलेक्ट्रिक बल्ब्स बनाने के कारोबार में लग गया था और साथ ही साथ अजंता का टूथब्रश और अजंता का टूथपेस्ट भी लॉन्च कर दिया था और इस तरह से ये कंपनी एफएमसीजी सेगमेंट में भी इन्वॉल्व हो गई।
Ajanta India Limited was also awarded with the certificate of the largest exporter of consumer electronic goods by Honorable Prime Minister of India in the past. साल 2006 में ये group electronics and electrical products को मैन्युफैक्चर करने लगी, जैसे कि सीएफएल बल्ब्स एंड अजंता के नाम से मोबाइल्स को भी लॉन्च किया था उस समय। 2009 में अजंता कंपनी ने पहली बार इलेक्ट्रिक इमरजेंसी लाइट को मार्केट में लाया था दोस्तों, जो कि इस ग्रुप की पहली एंट्री थी in LED segments with LED bulbs. और साल 2012 में इंडियन मार्केट में अजंता कंपनी ने कई और प्रोडक्ट्स को भी लॉन्च किया था, जैसे कि LED flood lights, LED street lights, LED tube lights and etcetera, जो कि बहुत ही ज्यादा फेमस थे उस समय। कुछ साल बाद 2019 में इस ग्रुप ने फैन बिजनेस में भी एंट्री मारी थी with innovative designs and stylish fans such as ceiling fans, exhaust fans and etcetera. In the year 2020, Ajanta India Limited started manufacturing of home appliances too, with its various products such as dry iron, mixer, grinder and etc. Ajanta India limited एक ट्रस्टवर्ती ब्रांड है जो कि कई सालों से अपने हार्ड वर्क और डेडिकेशन के साथ बिल्ड हुई कंपनी है। ऑलमोस्ट 51 इयर्स हो गए इस कंपनी को स्टार्ट हुए और जब से ही ये अपने कंज्यूमर फ्रेंडली प्रोडक्ट्स को लॉन्च करते रहती है और इसीलिए ये कंटिन्यूअसली मार्केट लीडर मानी जाती है। ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस बनाने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत और वक्त लगता है दोस्तों। अगर आप चाहते हो कि मैं आपके लिए ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लाता रहूं तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिए। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इस चैनल के दूसरे वीडियोस पर भी जरूर विजिट करिए और वहां पर भी अपना प्यार और सपोर्ट लाइक्स और कमेंट्स के रूप में जरूर दिखाइए। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नई टॉपिक के साथ। Till then take care, bye bye.